मेरा हो मन स्वदेशी, मेरा हो तन स्वदेशी, मर जाओं तो भी मेरा हो वे कफन स्वदेशी आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ, इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे और बागवटे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है, बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर, आज के सूत्रों को थोड़ा ज़्यादा ध्यान से सुने, आज से जो शुरू हो रहा है वो फंक्शनल पार्ट है, इस फंक्शनल पार्ट में सबसे पहला सूत्र, बागवटे जी का, वो कई बार ये लिखते हैं अपने सूत्रों में क खाना महत्तुका नहीं है, खाने को पचाना महत्तुका है, क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा, उसी रसमें से मास मज़ा रक्त, मल, मूत्र, वीर, मेद, ये सब बनेगा, आस्थियां बनेंगी, और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगी, पहला सीधा सार्थ है, भोजन के अंत में पानी पीना, विश पीने के बराबर है, सुत्र ये है, भोजन अंते माने भोजन के अंत में, भोजन अंते विशमबारी, विश, समस्ते हैं आप जहर, जहर जैसा, क्या है पानी, सुत्र उतना ही है, समझने के लिए मैं आपको बहुत दारन दूँगा ताकि आप जल्दी पता कर पाएं। इसमें अगनी प्रदीप्त होती है। जठर अगनी जठर अगनी और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं वो पहले जठर में ही जाता है। ये है महत्तु की बाद। आपने रोटी का पहला टुकडा मुह में डाला और जैसे ही टुकडे को चबाना शुरू किया लार बनना शुरू हुआ तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाती है। तो ये अगनी प्रदीप्त हुई अब आप जो भोजन करiron ये इस अगनी के प्रभाव में पचेगा। तो भोजन के पचने की क्रिया में पहले भोजन रस में बदलेगा। पहले पेस्ट बनेगा। जैसे टूथ पेस्ट की कंडिशन होती है वैसा बनेगा। लुगदी जै अगनी का पानी से मेल नहीं है, दुश्मनी है, तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है, अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पी लिया, कोई-कोई लोग तो लोटा भरके पी लेते हैं, कई-कई लोग तो भोजन से जादा पानी पी लेते हैं, तो फि पहले गैस बनेगी वायू बनेगी और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगी और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी तो ये वायू पूरे शरीर में घूमेगी तो सिर घूमेगा आपको चक्कर आए नहीं और ये जो वायू बनी भोजन के सडने से इसी वायू में से बागवट जी ने सूची बनाई है कि एक सो तीन रोग पैदा होंगे एक सो तीन सबसे पहला रोग है उसमें एसीडिटी हाइपर एसीडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर पैप्टिक अलसर बवासीर मोडवयार भगंदर और अंत का एक रोग है कैंसर करक रोग मने एसीडिटी से शुरू होकर आप कैंस पासर तक की यात्रा कर सकते हैं और बाद में बागबट्ति जी कहते हैं वो भी बता देता हूँ वो दूर का सुत्र है लेकिन यहीं पर ले आता हूं उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल रहता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का कॉलेस्टरॉल है एक गुड और एक बैड अच्छा कॉलेस्टरॉल मने HDL high density lipoprotein खराब कॉलेस्टरॉल मने LDL और उसका शोटा भाई very low density lipoprotein जिनको कॉलेस्टरॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दें उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड रहा है तो कॉलेस्टरॉल बढ़ेगा तो हर्ट अटेक भी आएगा कॉलेस्टरॉल बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो यह कहते हैं कि जब 103 बीमारियां एक छोटी गलती से आती हों तो वो गलती कभी करना नहीं अब जैसे यह सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रश्नाएंगे कि पानी कप पीना तो बागवट जी कहते हैं कि कम से कम 1.5 घंटे के बाद पानी पियो अब यह जो 1.5 घंटे का कैलकुलेशन है यह क्या हे यह बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठरिस्थान में देड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है देड़ घंटे तक और एक से देड़ घंटे का वो बताया है तो अलग-अलग छेत्र के हिसाब से अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा त तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई घंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूं तो एक से डिड़ घंटा ठीक है अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा. आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ, दस बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बच कर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं. और बीच में पीना के नहीं, वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में दो अन हैं, दो अन, माने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहूं हैं और दूसरा चावल खा रहे हैं, तो चावल और गेहूं दो अन हैं. एक अन की पूरती पूरी हुई और दूसरे की शुरू होने वाली है, तो बीच का जो जंक्शन पॉइंट है, इस पे पानी पीना, मतलब इसका सीधा है, रोटी पूरी हो गई, अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे हैं, तो रोटी खाने के बाद, चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना, लेकिन मातरा कितनी, तो वो कहते हैं, दो या तीन घूट, इतना ही, उसके बाद जब दूसरा अन्ना आपने शुरू कर दिया, फिर नहीं, फिर तो पूरा आप भोजन ही करके उठिये, अब आप भोजन कर लिया, तो गला साफ करने के लिए, नहीं पीना, दिड़ गंटे तक तो नहीं पीना, तो कुछ पी सकते हैं, तो बागवटी जी ने तीन चीज़ें बताई हैं, उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है, कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है, वो है चाच, वो है मठा, दही का, तक्रम, लसी पीने के लिए नहीं कहरे, मक्षन रह गया, तो वो लसी, तक्रम की बात, दूसरी सबसे अच्छी चीज़ उन्होंने बताई है, वो है दूद, और तीसरी सबसे अच्छी चीज़ बताई है, फल का रस, जिस मवसम में जो फल आता है, उसका रस, मनि मौसम के विरुद् आज का मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पिया तो नहीं चलेगा तो आप यह कहें कि cold storage से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस यह सर्वनाश करेगा सत्यानाश नहीं सर्वनाश करेगा